आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मूगली गुट्टी 555 के बारे में तो मूगली गुट्टी 555 क्या है? इसके घटा कदरवे की इंग्रिडेंट क्या-क्या इसमें रहते हैं? कौन-कौन से ऐसी कंडिशन है जहां आपके डॉक्टर आपको इसको लिखके देते हैं? इसको लेने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट होने वाला है? किस प्रमाण में इसका सेवन करना चाहिए? इसको लेने के बाद क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं? किन लोगों को इसका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए इसका मूलिया कितना है कहां से आप इसको खरीच सकते है पूरी जानकारे आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ वीडियो को शुरू से लेकर अन्तक जरूर देखें नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल विंक्टेश एच पुजार और मैं हूँ डॉक्टर विंक्टेश एच पुजार आईए आज की चर्चा को शुरू करते हैं तो देखिए मुगली गुटी 555 जो है यह एक आयरुवेदिक प्रॉपरेटरी मेडिसिन है आयरुवेदिक प्रॉपरेटरी मेडिसिन क्या होता है जिन मेडिसिन के बारे में हमारे आयरुवेदिक सम्मिता हो गए टेस्ट बुक हो गए वहाँ इसका उलेक नहीं मिलता है particular pharmaceutical company होती है वो herbal ingredients को use करकर अपना एक नया formulation तयार करती है इसका testing कराती है इसका approval लेती है उनके पास इसका मालिकाना हक होता है इसलिए इसको आयरुवेदिक proprietary medicine बोला जाता है तो देखिए मुगली गुटी 555 जो है यदि आपकी बच्चे में या फिर नवजाज शिशों में किसी भी तरीके के digestive issues है पाचन तंतर संबंदित कोई भी problem है या फिर पाचन तंतर संबंदित कोई भी रोग है वहाँ इसको use किया जाता है अब बात करेंगे इसके गटक दरवे की ingredients के बारे में कि कौन-कौन से ingredients इसमें डाले जाते है तो देखिए इसमें रहता है हरड चोटा और बड़ा हरड दोनों इसमें रहता है इसमें आजवायन रहता है बहेडा, निशोत, मुलेठी, सौफ, सेखुमा, मको जिसको काकामाची बोला जाता है अमलतास, जीरा, मुलेठी, शौफ, मरोरफली, इंदर जौन, फूल गुलर, सानाया, बई बेरंग, सुहागा ये सब ingredients इसमें रहते हैं आईए अब हम चर्चा करते हैं कौन-कौन से conditions में इसको लिख के दिया जाता है या फिर इसको लेने पर क्या-क्या benefit होने वाले है तो देखिए, बच्चों में किसी भी तरीके digestive संबने जो problem रहते हैं वहाँ इसको ठीक करने के लिए दिया जाता है ये बच्चों में digestion को बढ़ाता है और जो indigestion की समस्या रहती है, उसको ठीक करता है और ये बच्चों में जो boil moments है रहते हैं, उसको ठीक करता है जिस वज़े से बच्चों को मलबद देता है कि जो समस्या रहती है constipation की समस्या है मतलब बच्चों को जो संडास नहीं आ रहा होता है तो उसको ठीक करने का काम करता है और ये आपके बच्चों को constipation की समस्या है वहाँ भी इसको यूस किया जाता है ये आपके बच्चों को दस्त हो गए है तो वहाँ भी इसको यूस किया जाता है ये क्या करता है, बच्चों में भूख को बढ़ाने का काम करता है और बच्चों के जब दांत आ रहे होते हैं देखिए उस टाइम पे बच्चों को इन डिजेशन की समस्या बहुत जादा रहती है दस्त की समस्या बहुत जादा रहती है वहाँ इसको ठीक करता है और बच्चों के जो मूँ से बहुत जादा सलाइवेशन होता है बहुत जादा मूँ में जो लार बनता है उसको भी ठीक ये करता है आईए अब हम बात करते हैं इसके डोसेज के बारे में कि किस प्रमान में इसको लिया जाना चाहिए तो देखिए जो बच्चों के उमर है एक से तीन महीने तक के जो है उनको ये पांच ड्रॉप्स जब अवश्यकता रहती है तब इसको देना चाहिए इसको दिन में एक बार ही देना चाहिए और इसको आप खाना किलाने से पहले या फीडिंग से पहले या फिर खाना किलाने के बार फीडिंग के बार इसको दे सकते है और जिनकी उमर तीन महीने से छे महीने तक की है उसको ये हाफ एमेल आप दे सकते है जिनकी उमर छे महीने से लेकर एक साल तक की है उसको एक एमल सिरब दिया जा सकता है और जिनकी उमर एक साल से दो साल तक की है उनको ये देड़ एमल 1.5 एमल दिया जाना चाहिए जिनकी उमर दो से तीन साल 2-3 एर्स की है उसको ये धाई एमल 2.5 एमल दिया जाना चाहिए जिनकी उमर तीन से पांच साल तक की है त्री टू फाइयर्स की है उनको पांच एमल ये दिया जाना चाहिए आईए अब हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में यदि आपने इसका सेवन किया है तो इसको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते है देखे जब ये बच्चों को दिया जाता है और यदि बहुत ज़्यादा प्रमाण में दिया जाता है तो उनको दस्त लग सकते है डिहाइडरेशन हो सकता है और उनको वीकनेस की समस्या हो सकती है आईए अब हम बात करते हैं कौन्टर इंडिकेशन के बारे में कि किन लोगों को इसको नहीं देना चाहिए देखे इसका कोई भी कौन्टर इंडिकेशन नहीं है नवजाद बच्चे से लेकर छे साल के बच्चे तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं आईए अब हम बात करते हैं इसके मूल्य के बारे में कि कितने में आपको पढ़ने वाला है तो देखिए 60 ml का जो मोगली उटी 500 पचपन है वो आपको 29 रुपे में 39 रुपीज में पढ़ने वाला है और जो 100 ml का पैक आता है वो आपको 69 रुपे में 59 रुपीज में पढ़ जाता है और जो 180 ml का pack आता है आपको 98 रुपे में 98 रुपे में मिल जाता है अगर इसकी availability की बात करें कि कहां से आप इसको ले सकते हैं तो ये देखिए over the counter आपको कहीं भी किसी भी आयरवेदिक medical store आयरवेदिक pharmacy या फिर किसी भी general pharmacy में आसानी से मिल जाता है तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकर या आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई होंगी यदि आप आगे भी इसी तरह की वीडियो देखना चाते है चैनल को subscribe कर लिजिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई भी doubt है comment section में comment कीजिए तो मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में कुछ नए विशे के साथ till then take care धन्यवाद